हलो दोस्तो में नाम विनीत कुमार है मैं बी आर्सी में साइंटिस्ट हूं और जैसा कि आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि जो बी आर्सी 23 का एक्जाम है उसके रिटन एक्जाम के लिए फुल प्रिपरेशन स्टेटजी हम प्लाइन करेंगे तो अभी आप लोगों ने अच्छे से पढ़ाई कर लिया होगा क्योंकि जो अपना बी आर्सी 23 का एक्जाम है वो आठ और नौ प्रेल को होने वाला है तो आज 27 हो गया ठीक है तो अभी क्या है कि आरूंड 19 दिन बचे ह एक नथे हैं आपके पास तो अभी हम स्टाइट करने वाले टेस्ट तेस्ट में करेंगे हर सब्जट के लिए एक या टेस्ट तीक में आपके लिए y measured तो आपको करना यह है कि जितने भी questions रहेंगे इस test series में वो क्या हर लेवरा question रहेगा आपका मतलब कुछ question ऐसे रहेंगे जो आप question देखोगे और बस टिक माड़ दोगे इसका answer यह है कुछ question वो रहेंगे जो आपका 30 to 1 minute 30 seconds to 1 minute के आसपास आपके लेंगे और कुछ दो ती question आपके से रहेंगे जो hard रहेंगे कि जो आपका 2 minute आप 4 minute भी ले सकते हैं ठीक है तो यह इसलिए रखा गया है क्योंकि आपका जो BRC 2-23 का जो exam है जितने भी BRC exam है उनका pattern हमेसा यही रहता है easy question भी होते है ऐसा question भी होते है जो एक मिनट में solve हो जाते हैं और कुछ कुछ ऐसे होते हैं जो दो से तीन मिनट लेते हैं तो उन सभी questions को मैंने यहां पर डाला है तो जो पहला हमारा टैप सीरीज रहेगा वो एक सिंपल सब्जेक्ट है हमारा engineering mechanics उसका रहेगा तो उसमें क्या है हमने इसको पांच topics में डिवाइट किया है तो फ्रीबोड डियाग्राम, equilibrium, plane, trusses and virtual works यह एक पहरा topic रहेगा इस पर कुछ 10 से बारे question रहेंगे और जो हर टाइप से question रहेंगे उसके बाद friction उससे बारे question रहेंगे, then impulse and momentum, energy formulation वाला topic रहेगा third, and fourth रहेगा plane motion, और last रहेगा transition and rotation, ठीक है तो यह आपका पांच topics हैं engineering mechanics के, इसके मैंने 10-10 questions के आसपस रखा है आपके लिए, और उन 10 questions में आपको क्या है, इस तरीके से प्रैक्टिस करना है, total 53 questions हैं, तो आप total 60 minutes लीजिए, ठीक है, तो 60 minutes में आपको 53 questions attempt करना है, इस तरीकी साब try करना, जैसा कि मैंने अपने एक वीडियो में बताया है, आपको two phase rule, उसी के according के solve करना, पहले एक phase में continuous जाना, solve करते हुए, जो question easy है, जिस question में थोड़ा वहत calculation करना पड़ रहा है, वो question आपको टेंट करना है, 53 questions में से, 60 minutes के अंदर आपको target है, तो आप जो पहला round अब वो 30 minutes में complete कर लोगे, और मेरे साब से आपके 30 to 35 questions बन जाने चाहिए, पर next 30 minutes में आपकोसिस करना, कि 45 questions तक आप पहुँचो, और ये जो questions हैं, ये मैंने कहीं से उठाया नहीं, कर बनाया न पूछ सकता है, क्योंकि मैंने तीन बार BRC का exam लिखा है, मैंने अच्छे से देखा है कि BRC का pattern क्या है, पूछता क्या आप से, ठीक है, मैंने वही questions रखे हैं, और इस questions में कुछ questions repeat होंगे, ठीक है, वो इसलिए रखा है मैंने आपको की, आपका एक practice हो जाए, जो questions है ना, ज 4-5 questions मिल सकते हैं, 100 questions, 100 questions रहते हैं BRC में, तो आप मानी जा सकते हो, 12-15 marks आपको पक्का हो जाएंगे, आप पहुच करके question solve करना, उसका answer लिखना, फिर पहुच करना, question लिखना, उसका answer लिखना, इस तरीकी से आपको बढ़ना है पुरा वीडियो में, और इस वीडियो कंप जो questions है, उसको start करता हूँ, आप इसको attempt कीजिए, और आपको suggestion हो, तो आप जो वीडियो है, उसके comments में देख सकते हो, ताकि उसको next video है, वो strength of material कर रहेगा, तो उसमें, वीडियो जो आपको suggestion होगा, उसको देखा जाएगा उसमें, ठीके, तो आप start कीजिए, pen and paper लेके, गंटे का, और 53 questions attempt करो, और बताना कि कितने एक गंटे में, एक गंटे में, उसको उपर जा रहा है, तो आप light लेना उसको, एक गंटे में आपने कितना question attempt किया, और कितना सही है, गेट के previous year ही questions है, simple, ठीक है, ओके, तो आप start करो उसको, क्या है, एक अटनी है, तो आप झाल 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 झाल